वैल्कम बैक टू अनादर वीडियो पिछले वीडियो में हमने देखा principle of average क्या होता है इस वीडियो में हम देखेंगे principle of proximate cause या फिर cause of proxima क्या होता है ये principle हमें ये बताता है कि जो events हुए है loss के उसका starting point क्या है जो सबसे पहला chain का point था वो क्या है उसे find out करना है और वो चीज insurance में cover थी कि नहीं वो देखना है मैं यहाँ पर आपको दो तिन example देखे clear करता हूँ example number one कोई person building के terrace पे खड़ा है और वहाँ पे उसे minor heart attack आता है और वो वहाँ से गिरता है और उसके सिर में serious injury होती है और उसकी उसके बाद वो गिरे हैं और सिर्फ उटा है तो अगर person के पास में accidental policy है तो यहाँ पे तो hard attack cover होगा नहीं accident की cover होगी तो अगर वो गिर के मरे होते तो claim मिलेगा लेकिन वो hard attack के वज़े से गिरे हैं तो claim cover नहीं होगा because वो अलग reason से देथ हो रही है दूसरा example कोई building है या library है 4th floor पे है 4th floor पे अगर कोई library है और वहाँ आग लग गई और उस building का fire insurance है अब वहाँ पे आग फैलती जा रही है तो कुछ वहाँ के लोगों ने बोला यह furniture बचाने के लिए इसे बाहर फेक देते हैं तो उन्होंने विंडो से न फरनीचर को बाहर फेकना शुरू किया और कुछ फरनीचर उन्हेंने बाहर फेक है और फरनीचर तूट गया अब फरनीचर का तूटा है उसका भी claim होगा because fire insurance तो हमने लिया हुआ था और फरनीचर फेका गया है because of fire तो भले ही तूटके हुआ है लेकिन claim मिलेगा तो यह होता है cause of proxima जिसमें starting chain देखे जाती है loss है किने से बहुत सारे examples हैं बट वीडियो short बोलनी हैं इसके लिए मैंने आपको दो ही example दिये हैं finance related वीडियो को देखने के लिए subscribe पर हमारा channel falconfin और साथ ही साथ प्लिक कीजिए bell icon पर जिससे आपको आने वाली वीडियो की notification मिलती रहे